हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आप लोगों का चीर परिचित दोस्त आपकी सेवा में उपस्थित हूँ। दोस्तों, आज हम आप लोगों को यह वीडियो लेकर आए हैं, गठिया रोग से कैसे छुटकारा पाएँ, क्योंकि आप लोग जानते हैं गठिया का रोग बहुत भयानक दर्द होता है, आपको असहनीय दर्द होता है, क्योंकि घुटने जैसी समस्या में अनेक प्रकार की दर्द होती रहती है। आप लोग दवा खाते खाते परेशान होते हैं, केवल दवा का असर एक या दो घंटे केवल रहती है, उसके बाद फिर आपके जोड़ों में दर्द बार बार होने लगती है, क्योंकि अगर आपके कमर से ये रोग उत्पन्न होते हैं, अगर आपके कमर में जब ब्लड सर्कुलेशन नहीं दौड़ता है तो ये आपका गठिया रोग धीरे धीरे उत्पन्न हो जाता है, आपके जोड़ों में दर्द अनेक प्रकार के बढ़ने लगते हैं। तो दोस्तों, आज हम इन सारी समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए यह एक पौधा लेकर आए हैं, जिसका नाम है अमलतास। दोस्तों, यह वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें और जो लोग हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वे लोग जल्दी से जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, ताकि कोई भी नए वीडियो हम अपडेट करें, आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो। दोस्तों, चलिए आज हम आप लोगों का इसका प्रयोग कैसे करें हम आपको बताते हैं। दोस्तों, आपको अमलतास का फल लेना है, जो अगर आपके गांव या घर मिल जाते हैं इसके पेड़, तो आप उनके फल तोड़ लीजिए। अगर नहीं मिलते हैं तो आप किसी भी पंसारी के दुकान पर चले जाइए। जाने के बाद आपको केवल दुकानदार से कहना है कि हमें अमलतास के फल दे दीजिए, आपको वही अमलतास के फल दे देंगे। आप आसानी से उसे घर लेकर आएँ और इसे घर लेकर आने के बाद आपको रात में केवल भिगो देना है। एक गिलास पानी में इसके बीज को भिगो देना है और इसके बीज को भिगो देने के बाद सुबह उसे छान कर खाली पेट एक गिलास सेवन करने से आपके गठिया रोग जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। आपको नियमित रूप से पाँच से सात दिन इसका सेवन करना है। दोस्तों, पाँच से सात दिन आप लगातार सेवन करते हैं तो आपके गठिया रोग जड़ से ख़त्म हो जाएंगे और कभी ये गठिया रोग आपको उभरेंगे नहीं। दोस्तों, अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करें। उन लोगों तक यह वीडियो पहुंचा दो जिन लोगों को इनकी आवश्यकता है।